Hello students, चलिए स्टार्ट करते हैं exercise 12.3 का question number 4 देखते हैं क्या है? Interesting question है, exam में आता है. ध्यान से सुनना क्या है? Using section formula show that the point this, this and this are collinear. हमने क्या करना है? Section formula का use करते हुए, इन तिन्नों points को क्या करना है? Collinear prove करना है. तो कैसे करें? ध्यान से देखो, हमें जो coordinates दे रखें हैं वो दिख लो. ये coordinates दे रखें हैं 2, minus 3, और 4. ये coordinates दे रखें हैं minus 1, 2, और 1. और ये points मालने थे हम कहीं बीच में लाई कर रहे हैं. कहीं भी लाई कर सकते हैं, बाहर भी, यहां पे भी, इधर भी, कैसे भी. तो ये points होगे हमारे 0, 1 by 3, 2. ठीक है, assume किया है हमने, कोई particularly उसने mention नहीं कर रखें इनकी position. तो ये points मालने थे हैं A है, ये B है, और ये हमारा क्या है C, ऐसे ही. अब हमें क्या निकालनी है, कि ये अगर 3 कुलीनियर हैं, तो ये C point इस दोन्नों points को कुछ ratio में divide करता होगा, के ratio 1 में. अगर मुझे ये ratio मिल जाए, तो मैं check कर सकता हूं, कि ये points line के उपर हैं या नहीं हैं. तो सबसे पहला काम क्या है हमारा ratio find out करना. तो चलिए देखते हैं, ratio कैसे find out करेंगे, ध्याम से देखो. सबसे पहले, जैसे हमारा क्योंसे number 3 था, सेम वही step हमने follow करने हैं. ये हमारा C points है, C points के coordinates देरखे हैं, 0,1 by 3,2 is equal to. formula क्या होता है हमारा mx2 plus nx1 upon m plus n, ये हमारा x coordinate होता है, y coordinate की बात करूं तो मैं, m y2 plus n y1 upon m plus n, और z coordinate की अगर बात करें, m z2 plus n z1 upon m plus n, ऐसे ही तो होता है, ठीक है, अब यहाँ पे देखो हमारा C coordinates के 0,1 by 3,2 is equal to, mx2 मतलब k की minus 1 से multiply, minus का k, 1 की 2 से, plus में 2 upon m plus 1 मतलब k plus 1, ठीक है, इनकी निकालने की जरूरत भी नहीं है, यहाँ पे क्या करो, score 0 को क्या कर लो, compare, तो यहाँ पे compare करेंगे, minus का k plus 2 upon m k plus 1 is equal to 0 के, तो यहाँ पे k plus 1 की 0 से multiply होगी, तो minus का k plus 2 is equal to 0 हो गया, और k is equal to क्या आगया, हमारा 2, तो k की value 2 के लिए, हमने देखना है, कि यह जो points हैं, हमारे कुलिनियर है या नहीं है, ठीक, तो k की value आगे 2, तो ratio जो हो जाएगी, हमारी क्या हो जाएगी, तो ratio 1, अब देखो, इस coordinates को लिख लेना, कैसे क्यों लिखना है अब ही बता रहा हूँ, इसको कैसे लिखेंगे हम, k की multiply 2 से करो, तो 2 k, 1 की minus 3 से minus 3 upon m k plus 1, यहाँ पे देखो, और क्या करेंगे हम, k की multiply 1 से करेंगे तो k, 1 की multiply 4 से करेंगे तो plus 4 upon m k plus 1, अब k की value यहाँ पे 2 put करके देख लो, इनमें, इनके equal आती है या नहीं आती है, अगर equal आ गई तो कुलीनियर है, नहीं आई तो नहीं है, तो k की value 2 put करके देखो, इसमें तो क्या आ गया, 2 k minus 3 upon m k plus 1, is equal to किसके आना चाहिए, 1 by 3 के, तो left hand side चेक कर रहे हैं हम, k की देखा 2 put क्या, 2, 2 जा 4, 4 में से 3 गया, 1, अब उनमें 2 plus 1, 3, तो 1 by 3 equal to 1 by 3 आ गया या नहीं आ गया, इस पे चेक कर लो, तो यह क्या आना चाहिए, k plus 4 upon m k plus 1 is equal to 2 आना चाहिए, 2 put करेंगे 4 तू जा, 4 ओ टू, 6, अब उनमें 2 plus 1, 3, 3 बन जा 3, 3 तू जा 6, तो 2 equal to क्या आ गया, 2, तो इसका मतलब क्या है, ये point इस line के उपर ही लाई करता हुगा कहीं, ठीक है, तभी इन दोनों को अगर 2 raise to 1 में ये divide करता हुगा, तो ये इसी line पे exist कर रहे है, इसी लिए हमारी ये points क्या हो गया, ये भी 4, k is equal to 2 के लिए, हमारी equal आगे points, तो यहाँ पे कह सकते हैं, so, these points are collinear, मतलब एक ही line में ये lie कर रहे हैं, समझ में आगया question, कोई दिक्कत हो, तो आप comment करके पूछ सकते हैं, दरवाई channel को subscribe कीजिए, like कीजिए और share कीजिए, thank you students for watching this video, thanks.